हेलो गाइस, मैं पवन चौधरी। आज की इस वीडियो के अंदर एक और अपडेट लेके आए हैं। अपडेट ये है कि जैसे कि हमने भी आपको कुछ काफ़ी बार कमेंट के अंदर बताया है कि अपने राजस्थान के अंदर कुछ उल्टा पुल्टा ही चल रहा है है ना। जो कॉन्ट्रैक्चुअल वाली भर्ती है उसके अंदर कंपटीशन है और जो परमानेंट भर्ती है उसके अंदर कंपटीशन नहीं है, डायरेक्टली लिए जा रहे हैं। ये ये ना बहुत ही गलत चीज़ है। चाहे किसी का सिलेक्शन हुआ हो नहीं हुआ हो, किसी को बुरा लगेगा क्योंकि किसी का हो रखा होगा परमानेंट के अंदर, किसी का नहीं हो रखा, जो दिन रात स्ट्रगल कर रहा है, जो कुर्सियाँ तोड़ रहा है लाइब्रेरी की पढ़ पढ़ के, उनके लिए बहुत अच्छा हो सकता है। तो फाइनल डिसीजन तो इसके ऊपर नहीं आया है, हम आपको बता देते हैं कुछ अपडेट है तो चेंजेस किए जा सकते हैं, है ना। स्ट्रेंथ में ही शक्ति होती है, अपन सब मिलके अगर कुछ करते हैं तो उनका जो है बच्चों के डिमांड के ध्यान में रखते हुए जो कुछ ना कुछ करना पड़ता है, है ना। तो यहाँ पे नर्सिंग छात्र संगठन ने एक ज्ञापन सौंपा है ब्यावर के अंदर, उसके अंदर बहुत सारी चार पांच तरह की मांगे रखी है, वो मांगे हम आपको बता देते हैं। अगर ये मांगे पूरी होती है तो अपने लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। ओके, एक तो इन्होंने सीएम के नाम लेटर लिखा है जिसके अंदर इन्होंने पांच सूत्री मांगों को ध्यान में रखते हुए लेटर लिखा है और इसने बोला है कि पिछले 10-12 सालों से जो नर्सिंग ऑफिसर की जो अच्छी वाली भर्ती हो रही है, परमानेंट वाली भर्ती हो रही है, उसके अंदर योग्य नर्सिंग ऑफिसर को नहीं लिया जा रहा। कैसे भाई, योग्यता का कैसे पता चलता है? एग्ज़ाम दे के ही पता चलता होगा। एग्ज़ाम तो ये ले नहीं रहे, ये प्रथा चली हुई है बहुत पुराने टाइम से, यही चल रहा है। अभी आपने हाल फिलहाल के अंदर देखा होगा, एक तो कॉन्ट्रैक्ट पे नर्सिंग ऑफिसर की भर्ती आ रखी है, एक परमानेंट पे नर्सिंग ऑफिसर की भर्ती आ रखी है। कॉन्ट्रैक्चुअल वाले पे एग्ज़ाम हो रहा है जिसको कभी भी निकाल सकते हैं। परमानेंट जो ज़िंदगी भर सेवा देंगे गवर्नमेंट के अंदर, उनको डायरेक्टली लिया जा रहा है। मतलब मन मर्जी की गवर्नमेंट, मन मर्जी का काम। वैसे देखा जाए ना, किसी अनपढ़ को भी बता दे कि जी ऐसा ऐसे करके होता है तो वो भी बोल देगा बेवकूफ़ है क्या, ऐसे कैसे हो सकता है, है ना। कंपटीशन होना चाहिए स्थायी वाले के अंदर, कॉन्ट्रैक्चुअल वाले के अंदर नहीं हो तो भी चलेगा। तो इन्होंने अपने ज्ञापन के अंदर लिखा है कि मेरिट बेस वाली जो प्रथा है इसको ख़त्म किया जाए, संविदा प्रथा को ख़त्म किया जाए, जिससे कि जो पढ़े लिखे हैं, जो अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं, स्ट्रगल कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं नर्सिंग के बाद में, उनको जो है अपना आ, हक मिले और अपनी जो एग्ज़ाम दे के वो पास हो, उसके बाद सिलेक्शन हो, मज़ा भी आए। कुछ कुछ लोग ऐसे हैं पास हो के घर बैठे हैं या कैसे भी कॉन्ट्रैक्ट पे लगे हुए हैं, वो डायरेक्टली अपॉइंट हो रहे हैं स्थायी अपने परमानेंट वाली वैकेंसी के अंदर। जो पढ़ रहे हैं वो सुविधा वाले पे जा रहे हैं बोनस के हिसाब से, ऐसे नहीं होना चाहिए। सबसे बड़ी बात ये। एक इन्होंने बोला है कि जो तीन मार्च को सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी की जो भर्ती का जो एग्ज़ाम होना इन्होंने बताया है कि तीन मार्च को एग्ज़ाम होगा, इसके फॉर्म को वापस से रीओपन किया जाए, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट हैं वो दोबारा से फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो वापस से इसको रीओपन करो। दो, तीसरी बड़ी बात आती है कि जो निजी यानी प्राइवेट जो हॉस्पिटल्स हैं उनके अंदर कम से कम बीस हज़ार रुपये सैलरी की जाए और उसमें अयोग्य जो स्टूडेंट है जिसने नर्सिंग कर ही नहीं रखा, जो उसके पास कोई क्वालिफिकेशन है ही नहीं, उनको बाहर करके वहाँ पे स्टैंडर्ड लाइसेंस या डिग्री डिप्लोमे वाले नर्सिंग ऑफिसर को लिया जाए। ओके, जिसको जो है क्वालिटी ऑफ केयर है वो बढ़ाया जा सके। नेक्स्ट है कि मेडिसिन रखने का और मेडिसिन जो बेसिक, ऐसे नहीं कि डॉक्टर वाला, कुछ ना कुछ मेडिसिन रखने का एक गाइड बननी चाहिए, गाइडलाइन बननी चाहिए जिसके अंदर कुछ मेडिसिन रखने का और कुछ मेडिसिन लिखने का भी अपने को अधिकार मिलना चाहिए। ये चार पांच चीज़ें इसके अंदर ऐड की है। तीनों चारों या पांचों चीज़ें हैं उसका हम अपनी तरफ से समर्थन करते हैं क्योंकि सब चीज़ें अच्छी है। एक तो देखो बोनस वाली प्रथा ख़त्म होगी ना, तभी अच्छे पढ़े लिखे स्टूडेंट्स हैं वो सिलेक्शन ले पाएंगे, उनको गलत फील नहीं होगा, गलती नहीं लगेगी। अब कुछ लोग ऐसे हैं पढ़ रहे हैं दिन रात, पीछे जो भर्ती आई थी कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस आई थी, भाई साहब बारहवीं के अंदर या नर्सिंग कर रहे थे उस टाइम किसको होश था, किसको पता था कि कैसे कैसे एग्ज़ाम देने पड़ेंगे या एग्ज़ाम नहीं देंगे तो उस टाइम धांधली करके अच्छे परसेंटेज ले आते हैं, बाद में परमानेंट वाली में लगेंगे। और जिसने अच्छे धांधली लेके परमानेंट वाले में नहीं हो रखा वो अब मेहनत कर रहा है इसलिए कि एग्ज़ाम दे के पास होंगे, तो वो इन्होंने ख़त्म कर रखा है। तो बाकायदा होना चाहिए कि परमानेंट वाली भर्ती के अंदर एग्ज़ाम होना चाहिए, इसका भी हम समर्थन करते हैं। सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी वाली भर्ती के अंदर रीओपन करना चाहिए, इसका भी हम समर्थन करते हैं क्योंकि बहुत सारे बेचारे बेरोज़गार स्टूडेंट हैं, बेरोज़गार तो वैसे बहुत हैं, बट हो सकता है किस्मत की बात है और अपनी मेहनत की बात है, डरना नहीं है कि वापस रीओपन होंगे भीड़ और हो जाएगी। मान ली बात डरना होता है, डर लगता है अपने को, हमें भी लगता है, हमें भी लगता था, तो वो तो औरों का तो सोचिए थोड़ा सा उनका भी भला हो जाएगा। दूसरी वाली शर्त बिल्कुल सही है। तीसरी वाले निजी अस्पताल के अंदर कम से कम बीस हज़ार होनी चाहिए भाई साहब, बीस हज़ार कम से कम सैलरी होनी चाहिए, नियम बनना चाहिए, उसके ऊपर कानून बनना चाहिए। थर्ड बात इसकी ये आती है, फोर्थ बात कि अयोग्य जो नर्सिंग है ना, दसवीं बारहवीं कर ली किसी ने, कोई इंजेक्शन लगाना सीख गया, बोतल लगाना सीख गया, वो हॉस्पिटल के अंदर लगा हुआ पाँच सात हज़ार के अंदर, उनको निकालना चाहिए, डिग्री और डिप्लोमे वाले को ही हॉस्पिटल के अंदर रखना चाहिए। नेक्स्ट है जो लास्ट, इसके अंदर मेडिसिन लिखने का और मेडिसिन रखने का अधिकार मिलना चाहिए भाई। चार पाँच साल नर्सिंग गंवा रहे हैं, उनको कुछ तो पता है कि बेसिक डिटेल्स जो होती है मेडिसिन की, बेसिक जो मेडिसिन होती है कैसे लगाई जाती है, कैसे किसको क्या दी जाती है, तो इनके एक प्रॉपर गाइडलाइन बननी चाहिए और उसके तहत कुछ मेडिसिन का एक टारगेट कर देना चाहिए कि इतनी मेडिसिन रख सकता है, ये ये मेडिसिन दे सकता है। बेसिकली जो मेडिसिन अपने फर्स्ट एज के अंदर यूज़ में लेते हैं, जो नॉर्मली अपने फील्ड के अंदर या गाँव के अंदर या फिर बेसिकली अपन काम में लेते हैं नॉर्मल लाइफ के अंदर, तो उनका एक बनना चाहिए। यानी इन सभी का अपन तो समर्थन करते हैं। आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर बताइएगा कि ये इन्होंने डिमांड रखी है, ये सही है या गलत है, इसका पूर्ण जोर तरीके से समर्थन करते हैं, इसलिए हमने ये वीडियो बनाया है। ओके, तो आज की इस वीडियो के अंदर इतना ही। फिर भी कोई अपडेट इन्फॉर्मेशन न्यूज़ आएगी ज़रूर बता देंगे। स्टडी वाली क्लास अपनी शाम को चल रही है MCQs basis old question paper की, तो वहाँ पे भी ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे भी अच्छा कुछ आपको सीखने को मिलेगा। Thank you, bye bye.